अभी मैं मौजूद हूं पश्चिमी चंपारण जिले के बैरिया प्रखंड के अंतर्गत बगही बघम्बरपुर पंचायत के वार्ड नंबर ग्यारह में। आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि नेता के द्वारा तो घपला होता ही है, उसके साथ में ठेकेदार जो होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा घपला करते हैं और किस तरह से करते हैं, कैसे करते हैं, उसका पूरा सच्चाई आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं और प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। जैसे कि आप लोग ये देख सकते हैं कि ये एक रोड है और ये रोड बना हुआ है, करीब ये बना हुआ कम से कम एक महीना नहीं हुआ होगा और इसको रिपेयरिंग भी कर दिया गया है। कितना दिन पहले?
पंद्रह दिन पहले।
पंद्रह दिन पहले इसको बना हुआ हुआ है और इसको रिपेयरिंग भी कर दिया गया है। आज मैं आप लोगों के यही दिखाने वाला हूं कि किस तरह से घपला होता है, जबकि ये रोड बना है मुख्यमंत्री संपर्क योजना के द्वारा और इस रोड को कितना दूर बना गया है?
लगभग सात सौ मीटर।
सात सौ सात सौ मीटर इसको बनवाया गया है और कितना पास हुआ है?
यहाँ से कादिर चौक तक पास हुआ धनतकिया से कादिर चौक आधा आधा एक किलोमीटर एक किलोमीटर होगा।
लगभग कितना दूरी? आप लोग सोच सकते हैं कि एक किलोमीटर इस रोड को बनवाना था, जबकि 700 मीटर बना है और आप लोग सोच सकते हैं कि 300 मीटर कहाँ गया। आइए मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देखिए ये है रोड और इसके जस्ट बगल में यहाँ, और ये जबकि है बालू। आप लोग देख सकते हैं कि ये है बालू। अभी बारिश नहीं हुआ है तो इस तरह की स्थिति है। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे गड्ढा पड़ चुका है और यहाँ पे रिपेयरिंग भी हुआ है। जबकि बारिश होगा तो ये जो भी बालू है आप लोग देख सकते हैं ये बालू है और ये बालू जो है दह के चला जाएगा और ये ये रोड जो है ये टूटना शुरू हो जाएगा। अभी आप लोग देख सकते हैं कि इस रोड को बनवाया गया है, जबकि एक महीना इसको बनवाया हुआ, पंद्रह दिन बनवाया हुआ हुआ है और आप लोग देख सकते हैं कि ये रोड किस तरह से उखड़ा है। आप लोग देख सकते हैं कि ये स्थिति है इस रोड की। कैमरामैन से मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा नजदीक से आकर दिखाने की कोशिश करें कि आप लोग देख सकते हैं कि ये रोड बना हुआ है। आप लोग सोच सकते हैं कि इसमें कितना घपला हुआ है नेताओं के द्वारा, और कम से कम नेता इसमें तो जरूर सम्मिलित होंगे, क्योंकि ये ठेकेदार जो है इतना घपला किया है तो अकेले नहीं कर सकता। आप लोग सोच सकते हैं। देखिए ये ये स्थिति है, ये रोड इस तरह से उखड़ रहा है तो आप लोग सोच सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये स्थिति है, आप लोग सोच सकते हैं। अब नेताजी ठेकेदार साहब आप सच्चाई दिखा रहे हैं और आप लोग सच्चाई देखिए कि इस तरह की स्थिति है यहाँ पे। आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रामीण है और आक्रोशित ग्रामीण है, क्योंकि ये रोड जो बना है एकदम घटिया किस्म का बना है और ये घटिया रोड बना है। आइए हम यहाँ पे कुछ ग्रामीणों से बात करते हैं कि क्या स्थिति है, कैसे क्या हुआ। सर ये बताइए कि ये रोड किस योजना के तहत बना है?
अभी देखिए योजना के तहत बना है अ, लेकिन कोई बोर्ड नहीं लगा है। किसी को किसी को पता नहीं है कि किस माध्यम से बना है।
अच्छा, बोर्ड नहीं। आप लोग सोच सकते हैं कि इसमें कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा घपला हुआ है। तब तक पंद्रह दिन हो गया इसको बने हुए, इसका उद्घाटन भी हो गया, अभी तक बोर्ड नहीं लगाया, तो इसका क्या वजह है?
पंद्रह और पंद्रह दिन में दो बार दो बार चिपी लगा हुआ है।
अब क्या
पंद्रह दिन में दो बार तो रिपेयरिंग हो, हो चुका है।
आप सोच सकते हैं कि कम से कम कोई भी रोड बनता है तो उसको करीब पाँच साल के बाद रिपेयरिंग किया जाता है, जबकि ये पंद्रह दिन में दो बार रिपेयरिंग हो गया। सोच सकते हैं कि ये घटिया कितना। और बताइए इसका।
इसमें एक तो पत्थर है नहीं, पत्थर अगर मुझे लग रहा है ये एक ट्रक में एक किलोमीटर तक ये पत्थर डाल दिया गया है।
जी। एक ट्रक में एक किलोमीटर जो नीचे बिछाया जाता है।
हाँ। हाँ, नीचे पत्थर का है नहीं मात्रा।
अच्छा।
ठेकेदार साहब बोल रहे हैं कि आगे से आदेश है कि तीन लेयर पत्थर बिछाना है, एक लेयर दो लेयर कटौती हो गया है। प्रूफ ठेकेदार जी कहाँ से देंगे, ठेकेदार जी का तो पता ही नहीं है। और इसमें ये जो रोड बना है, जब पिचिंग होता है तो पत्थर पे होता है, ये तो हो गया है मिट्टी पे जैसे आप दिखा रहे हैं।
जी। जी। जी।
तो ये अगर मिट्टी नहीं होता तो पत्थर उखाड़ के थोड़ी निकल जाता।
ये सही बात है।
तो ये तो सिर्फ मिट्टी पे बना दिया गया है। मिट्टी कितना रोकेगा? अलकतरा को तारकोल जो होता है वो मिट्टी थोड़ी रोक लेगा, पत्थर को रो, रोकेगा।
जी। जी।
और इस पे एक बार ट्रक चला दिया जाए भर के ट्रक तो ये पूरा धंस जाएगा।
जी। आप लोग सोच सकते हैं कि ये जबकि बालू है, अभी बारिश नहीं हुआ है तो इस तरह की स्थिति है, जब बारिश होने लगेगा तो ये रोड जो आधा टूटकर इधर चले जाएगा। आप लोग सोचिए कि ये इसमें और भी बहुत सारे ग्रामीण लोग हैं और भी
आप सामने दिखा दीजिए, मैं बोलूँगा कि आप सामने भी दिखा दीजिए कि वहाँ रोड का स्थिति क्या है, वहाँ देख लीजिए।
आ, आ, दिखाएंगे थोड़ा सा बाद में दिखाएंगे, पहले यहाँ पे और भी लोग हैं, इन लोगों से बात किया जाए। देखिए ये जब रोड बन रहा था तो यहाँ के ग्रामीण लोग आक्रोशित हुए थे और इसको काम को ठप भी कराए थे। तो ग्रामीण जो ठप करा दिए उसके बाद भी ठेकेदार साहब ने काम कराए और काम कराने का अंजाम ये है कि ये रोड घटिया किस्म के बनाए और ये आज रोड टूटा। यहाँ पे ये भाई साहब हैं, जबकि ये लोग रोके थे इस रोड को बनना मना किए थे, फिर भी बना। क्या आप रोके थे क्या?
जी देखिए, जब रोड बना था तो हम लोग आकर देखे तो सही काम नहीं हो रहा था।
जी। जी।
तो हम लोग गांव से करीब बहुत सारे लोग आए थे जो कि हम लोग रोके थे इस काम को, रोके थे, बोले थे कि देखिए अभी मत बनाइए, जैसे रोड बनता है पक्का वैसे आप लोग काम कीजिए, नहीं तो काम बंद कीजिए, हम लोग काम नहीं होने देंगे।
जी। जी। जी।
तो ठेकेदार साहब बोले ठीक है, आज से काम बंद हो जाता है, आ, कल से काम होगा, सारे मशीन वशीन आएंगे, अच्छा से काम होगा।
जी। हम्म।
फिर हम लोग चले गए घर, फिर वो कल से वैसे ही काम कर दिए।
जी। अब आप लोग सोचिए कि इन लोगों के मना करने के बावजूद भी ये रोड बना हुआ है। तो और भी भाई साहब आप कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, साल डेढ़ साल पर पैच का काम होता है और ये पंद्रह से बीस दिन में पैच का काम हो रहा है।
जी जी। जी।
और ये रोड है, रोड से तीन फीट ये बरम रहता है, तो तीन ये तो एक फीट भी नहीं है।
जी जी। जी।
अगर एक बारिश आ जाए तो रोड टूटना चालू हो जाएगा।
जी। हाँ।
अगर देखिए सर, बारिश आएगा तो ये सबसे पहले तो ये माटी दह जाएगा और माटी दह जाएगा तो करीब आधा रोड खाले में चल जाएगा।
हाँ। हाँ, आपका भी कहना सही है। आइए यहाँ पे चाचा जी हैं, इनसे भी पूछते हैं कि ये क्या कहते हैं, आप क्या कहते हैं इस रोड घटिया जो किस्म के रोड बना इसके बारे में?
हम कहना यही चाहते हैं कि इसका निष्पक्ष जांच किया जाए और जांच करके रोड को फिर से दोबारा बनाया जाए।
जी। देखिए ये जो रोड बना हुआ है ये टिकेगा नहीं, करीब खूब चलेगा तो दो साल करीब चल भी नहीं पाएगा, एक आ, सीजन के बारिश में ये टूट जाएगा। तो मैं और ये जितने भी ग्रामीण लोग हैं, इन लोगों का कहना है कि इस रोड को निष्पक्ष तरीके से जांच किया जाए और इस रोड को फिर से बनवाया जाए, क्योंकि ये रोड रोड नहीं है, ये घटिया किस्म के इसमें क्या बोलते हैं बालू मिट्टी मिलाकर बनवाया गया है। और क्या कहना चाहते हैं?
जिस समय रोड बन रहा था तो हम यहाँ आए थे, काम को रोके थे।
जी। जी।
रोकने के बाद जैसे पत्थर और माटी भर के जो बिछाया गया था, एक दो बार रोला चलाया गया था, उसी पर पिचिंग हो रहा था।
जी। जी।
उस समय हम आए तो देखे कहे कि नहीं इस पर और पत्थर डालना चाहिए। तो ठेकेदार कहते हैं कि जे नहीं ये इतना ही का एस्टिमेट है, इसी पर बनेगा।
जी। जी। जी।
हम बोले कि ठीक है इसी पर बनेगा तो कम से कम आप हवा मशीन लाइए और जितना धुला गर्दा है इस पर माटी उसको उधियाइए और उसके बाद तब पिचिंग कीजिए। वो
अच्छा, इसके बारे में ये जो घटिया किस्म का रोड बना था तो यहाँ के मुखिया जी, सरपंच जी ये सब नहीं आए थे लोग क्या?
ये सब नहीं आया।
ना कोई नहीं आए थे।
तो मुखिया जी आप लोगों को, आपको क्यों लोग जिताते हैं, क्यों वोट देते हैं कि कोई गलत काम ना हो पंचायत में, जबकि पंचायत में गलत काम हो रहा है तो आप इस पे आवाज़ नहीं उठा रहा, क्या आप भी इसमें सम्मिलित हैं? ये आप खुलासा कीजिए।
मुखिया जी या सरपंच साहब ये रोड से उन लोगों का कोई लेना देना नहीं है, उन लोगों का वोट से लेना देना है और रोड से या चाहे विकास से कोई लेना देना नहीं है।
जी। अब बताइए, आप लोगों को लोग वोट देते हैं कि आप लोग जीतिएगा तो गांव के विकास कीजिएगा, एरिया के विकास कीजिएगा, जबकि आप लोग ही नहीं कर रहे हैं। तो ये क्या कहा जाए आप लोगों के, आप कितना घटिया किस्म के हो चुके हैं लोग। और भी आप लोगों को मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये जबकि पैचिंग हुआ है और यहाँ पे पैच लगा हुआ है। मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये पैच भी जो है ये उधर रहा है, ये देखिए ये यहाँ पे सटा भी नहीं है। अब बताइए कि ये पैच भी काम करेगा कि नहीं करेगा? अब बताइए,
सर पैच भी लगाया गया है तो नीचे तेल नहीं मारा गया है, जबकि इमोशन मार के और उसको ऊपर डालते हैं, ये लगाते हैं।
अब बताइए जी, अब बताइए ये है रोड की स्थिति, ये देखिए ये है रोड की स्थिति। अब इस तरह के रोड घटिया बना हुआ है। आइए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि देखिए कि यहाँ पे आधा जो है ये टूट चुका है, जबकि इसको आप लोग देखिए यहाँ पे आप लोग दिखाने के कैमरामैन से मैं चाहूँगा कि इधर दिखाने की कोशिश करें कि यहाँ से देखिए आधा रोड जबकि यहाँ पे टूट चुका है। तो इस तरह के जितने भी रोड यहाँ से वहाँ तक बना है ये सब टूटेगा, ये गारंटी के साथ मैं कह रहा हूँ कि इस तरह के जो घटिया काम इसमें हुआ है ये घटिया। और आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये रोड जो है आपके सामने है, सारे ग्रामीण अगर सारी ग्रामीणों का बात नहीं माना जा रहा है तो इसका मतलब आपको पता है कि क्या होना चाहिए।
जी। जी।
कहीं ना कहीं दलाली घुसखोरी हुआ होगा तभी ये रोड का स्थिति ऐसा है।
जी। अच्छा, आप लोग इसके बारे में कहीं आवेदन दिए हैं या नहीं?
अभी हम लोग आवेदन नहीं दिए हैं, आवेदन लिख के रखे हैं, आवेदन आज या कल में चला जाएगा।
अच्छा, तो आप लोग ये सोच सकते हैं कि इस तरह के ये घटिया काम है, तो मैं चाहूँगा कि इसका निष्पक्ष तरीके से चाचा जी आप कुछ कहना चाहेंगे इस रोड के
हाँ।
ना ना हम तो नहीं हम यहाँ घरे ना ना।
बारे में? आप यहाँ के नहीं हैं? अच्छा चलिए, तो मैं चाहूँगा कि मैं चाहूँगा कि इस रोड का निष्पक्ष तरीका से जांच हो और इस रोड को फिर से बनवाया जाए, क्योंकि ये रोड चलने वाला नहीं है, टिकने वाला नहीं है। कोई भी लोड वाला गाड़ी आएगी तो पलटी कर जाएगी, गिर जाएगी, घटना होगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।